hello dosto Sawagat hai mere youtube channel electrical hub me. आज हम ये न्यू Amaron का inverter जो कि 880 VA का है, इसको हम लगाएंगे। अगर आप घर पे खुद अपने आप से ये inverter चेंज करना चाहते हैं बिना टेक्नीशियन के मदद के, तो आप ये खुद कर सकते हैं। मैं आपको इसमें एक से एक चीज़ें बताऊंगा कि कैसे इसको लगाएंगे। ये इसका फ्रंट पैनल का लुक है, आप देख सकते हैं। Amaron का ये pure sine wave inverter है जो कि बहुत ही अच्छा है। आपको इसमें ये दो ब्लैक वाली, एक ब्लैक एक रेड, दो कनेक्टर लीडें मिलेंगी जो बैटरी पर लगती हैं। ये आप देख सकते हैं। ये आप इन लीडों को इस पर कनेक्ट करने से पहले आप देख लें कि पॉजिटिव सिरा आपका किस तरफ है और निगेटिव किस तरफ है। आप इसे गलती से भी उल्टा ना लगाएं। ये जैसे हर एक बैटरी में साइन दिया होता है, पॉजिटिव किस तरफ है, निगेटिव किस तरफ है। तो हमें दिख गया ये पॉजिटिव हमारा इस तरफ है, तो हम यहाँ पर पॉजिटिव वायर जो inverter से आ रही है उसको कनेक्ट करेंगे। तो पहले ये हमारा कनेक्टर अंदर बोल्ट और इधर से नट डाल रखा था बाहर साइड से अंदर साइड को, जो कि ये उल्टा है। मैं आपको दिखाता हूँ, अगर हम इसको कसेंगे तो हमें अंदर साइड से कसना पड़ेगा, ना कि इस साइड से। तो हम इसको खोल करके उल्टा डालेंगे। हम इसका नट अंदर से और बोल्ट बाहर से कसेंगे। तो इसको पलट लें और उसके बाद लीड लगाएं, फिर उसके बाद एक वाशर लगा के उस पर नट कसें। ये वाशर लगा दिया, अब इस पर नट टाइट कर लें। ऐसे ही आप ब्लैक वाले छोर को भी इसी तरीके से आप ब्लैक वाले पर कसें बैटरी के। ये इसमें आपका जो बोल्ट है वो सही लगा है अंदर से बाहर की तरफ को। आप सीधे ब्लैक वाली वायर कनेक्ट करें और इसमें एक वाशर डालें और उसके बाद इसको टाइट कर दें ईज़िली तरीके से। उसके बाद आप एक प्लायर ले लें, जैसे कि ये रहा, ये ये एक प्लायर की मदद से इसको टाइट कर लें। दोस्तों अगर आप घर पे ये काम कर रहे हैं तो आप इस चीज़ की ज़्यादा ध्यान दें, इस चीज़ का कि पीछे से आपको सपोर्ट लगाएं। हम लोग इलेक्ट्रीशियन हैं तो हमें आइडिया रहता है कि कितना क्या टाइट करना है। अगर आपने ऐसे टाइट करा तो आपकी खूंटी उखड़ सकती है, टूट सकती है। तो पीछे से ये ध्यान जरूर दें कि पीछे से अपोजिट डायरेक्शन पे आप कोई रेंच लगा लें, प्लायर से पकड़ लें, सलाई रेंच लगा लें, किसी भी चीज़ से अपोजिट डायरेक्शन पे आप सपोर्ट ज़रूर लगा लें, उसके बाद ही कसें, नहीं तो आपको कोई आइडिया नहीं होगा। और आप अगर इसको ज़्यादा टाइट कर देंगे, ना ये लूज रहना चाहिए ना ये ज़्यादा टाइट हो, फिक्स हो, ये अगर इलेक्ट्रीशियन कर रहे हैं तो वो तो अपने हिसाब से सब कर लेते हैं, उन्हें तो सब नॉलेज होता है, लेकिन आप घर में ही खुद चेंज कर रहे हैं तो इस चीज़ का आप ध्यान दें, नहीं तो इसकी खूंटी टूट सकती है। ये हमारी लिव गार्ड की बैटरी है एक सौ साठ ए एच, जो कि बहुत ही अच्छी बैटरी है। और ये आप देख सकते हैं इसके बैक साइड में इन एम सी बी दे रखी है फ्यूज के बदले। और हमारा 12 वोल्ट, ये 12 एम्पियर क्विक चार्जर भी दे रखा है, नॉर्मल चार्जर भी दे रखा है, नैरो वोल्टेज और वाइड वोल्टेज इसमें सिलेक्शन मोड है। तो दोस्तों इसमें फ्यूज नहीं होता है, ताकि एक फैसिलिटी इसमें और आती है, जब आप इसे मेन लगाते हो कुछ अगर आपकी फ्लैक्चुएट होती है या कुछ प्रॉब्लम आती है तो फ्यूज टूट जाता है। इसमें उसमें क्या होता है, आपको टेक्नीशियन को बुलाना पड़ता है फ्यूज जोड़ने के लिए। इसमें क्या होगा, अगर आपका ऐसा कुछ दिक्कत आती है तो एम सी बी ही ट्रिप हो जाएगी, आपको सिंपली पीछे से एम सी बी उठा देनी है, बस हो गया। ये हम इस पर मेन पे कनेक्ट करते हैं। अभी फ़िलहाल हमारे पास लाइट नहीं है तो ये लाइट पे हम इसकी एम सी बी ऑन कर देते हैं। ऑन करते ही इधर मेन आन जानी चाहिए थी, लाइट नहीं है तो हमारी मेन नहीं आ रही है इस टाइम। हम इसको अब ऑन करते हैं तो इसका यूपीएस मोड पे ये हमारा चालू हो जाएगा। ये इस तरीके से कुछ हमारा यूपीएस मोड ऑन हो जाएगा। और इसका ये प्योर साइन वेव है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया inverter है इस Amaron का। अगर आपका inverter ख़राब है और आप inverter लेने की सोच रहे हैं तो आप मार्केट में जा कर के इस Amaron के inverter को ही परचेस करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले video में। जाते जाते चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करके कुछ पूछना है तो आज कमेंट भी कर सकते हैं। मिलते हैं अगले video.